तो Geography का हमारा जो नेक्स्ट चैप्टर है उसका नाम है भारत के संदर्भ में नियोजन और सतत पोषणीय विकास। नियोजन का अर्थ होता है प्लानिंग, और सतत पोषणीय विकास ये विकास का ही एक प्रकार है। विकास है, लेकिन विकास का कौन सा प्रकार है? सतत पोषणीय विकास हमने क्लास में एक बार डिस्कस किया था कि सतत पोषणीय विकास में वैसे विकास के बारे में बात की जाती है जिसमें ये नहीं कि सिर्फ और सिर्फ विकास पर ध्यान दिया जा रहा है और प्राकृतिक संसाधनों या जो भी संसाधन आपके पास उपलब्ध है उसकी उसका जो है पूरी तरीके से आप दोहन कर लीजिए और जो आने वाली पीढ़ियां हैं उसके लिए कुछ बचे ही ना, या पर्यावरण को नुकसान पहुंचा के आप अगर विकास करें तो वो विकास विकास नहीं कहलाता है। तो सतत पोषणीय विकास होना चाहिए। विकास ऐसा होना चाहिए कि आप पर्यावरण को नुकसान भी ना पहुंचाओ, संसाधनों का दोहन तो हो लेकिन हम आने वाली विरासत के लिए भी कुछ छोड़ के जाए, ठीक है। तो वैसे विकास को सतत पोषणीय विकास कहते हैं। और प्लानिंग के विषय में बात की जाती है कि विकास करने के लिए देश को किसी एक निश्चित प्लान पर चलना होता है और प्लान बनाया जाता है जिसके अंतर्गत पंचवर्षीय योजनाएं वगैरह आती है, तो उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो यही चैप्टर है, स्टार्ट करते हैं। नियोजन शब्द आपके लिए नया नहीं है। नियोजन का अर्थ होता है प्लानिंग। hindi वर्ड इतना ज़्यादा फेमस नहीं है, बट इंग्लिश वर्ड काफ़ी ज़्यादा फेमस है प्लानिंग, क्योंकि यह हमारे दैनिक जीवन में प्रयोग होने वाले शब्दों का एक अंग है। आपने शब्द का प्रयोग अपनी परीक्षा अथवा किसी पर्वतीय स्थल पर जाने के लिए की गई तैयारी के संदर्भ में किया होगा। यानी कहीं भी जाना होता है, कोई भी कार्य करना होता है, तो कार्य को करने के लिए सबसे पहले क्या चाहिए होती है? उस कार्य को करने की एक प्रॉपर प्लानिंग कि ये जो काम हमको करना है वो किस तरीके से करना है, वो होती है उस कार्य को करने की क्या प्लानिंग। इसमें सोच विचार की प्रक्रिया, कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार करना तथा उद्देश्यों को प्राप्त करने हेतु गतिविधियों का क्रियान्वयन सम्मिलित है। यद्यपि यह शब्द व्यापक है, परंतु इस अध्याय में इसका प्रयोग आर्थिक विकास की प्रक्रिया के संदर्भ में किया गया है। प्लानिंग जो है वो बहुत सारी चीज़ों में किया जा सकता है, पर इस जो चैप्टर है, इस चैप्टर में इसका प्रयोग आर्थिक विकास की प्रक्रिया में हम प्लानिंग कैसे करेंगे उसके विषय में बात किया जा रहा है। अतः उस तीर और तुक्का विधि से भिन्न है जिसमें सुधार और पुनर्निर्माण का कार्य किया जाता था। देखिए, अगर आपके पास कोई कार्य को करने का प्रॉपर प्लानिंग ना हो कि किस तरी-, किस तरीके से किसी कार्य को जो है संपादित करना है, तो आप क्या करेंगे? आप एक मेथड होता है हिट एंड ट्रायल मेथड, मतलब करके देखिए, अगर सफल हुआ तो ठीक है, अगर सफल नहीं हुआ तो फिर दूसरा तरीका इख्तियार किया जाता है। इसको कहा जाता है प्रयोग तथा भूल विधि एक होती है, मैथ्स में आपने कभी पढ़ा होगा। तो ये वही चीज़ है कि एक बार कोशिश करके देखो, सफल हुआ तो ठीक है, नहीं सफल हुआ तो वापस दूसरे तरीके से कोशिश करेंगे। तो अगर हमारे पास प्लानिंग नहीं होती थी तो हम यही वाला तरीका हम जो था उसको इख्तियार करते थे कि इसी को कह रहा है तीर और तुक्का विधि, यानी जो भी काम करना है एक बार करके देखो, अगर सफल हो गया तो ठीक है, हम मान लेंगे कि वो तरीका सही है, अगर सफल नहीं हुआ तो फिर दूसरा तरीका अपनाएंगे। तो ये चीज़ प्लानिंग से भिन्न है। प्लानिंग में आपको एग्जैक्टली पता होता है कि आप क्या करने वाले हैं। किसी भी चीज़, जिस भी चीज़ की आप प्लानिंग कर रहे हैं उसको करने के लिए आपका एक प्लान होता है, आपके दिमाग में चीज़ें होती है कि इसके बाद ये, इसके बाद ये, मतलब क्रमवार तरीके से आप उस चीज़ को सोच के रखते हो और उसके अनुसार जो है कार्य करते हैं। ठीक है, तो जो प्लानिंग होती है वो तीर और तुक्का विधि से भिन्न है, इसमें सुधार और पुनर्निर्माण का कार्य किया जाता था। सामान्यतः जो है नियोजन दो के दो उपगमन होते हैं, यानी प्लानिंग के दो प्रकार होते हैं, खंडीय नियोजन जिसको कहते हैं सेक्टोरल नियोजन और प्रादेशिक नियोजन। अब खंडीय नियोजन का क्या अर्थ है? खंडीय नियोजन का अर्थ है अर्थव्यवस्था के विभिन्न सेक्टरों, जैसे अर्थव्यवस्था के बहुत सारे सेक्टर हो गए, प्राथमिक सेक्टर, द्वितीयक सेक्टर, तृतीयक सेक्टर, और उसमें भी कौन कौन सी चीज़ें हो गई, कृषि, सिंचाई, विनिर्माण, ऊर्जा निर्माण, परिवहन, संचार, सामाजिक अवसंरचना और सेवाओं के विकास के लिए कार्यक्रम बनाना और उनको लागू करना। तो ये सारे जो है वो क्या हो गए, अर्थव्यवस्था के सेक्टर हो गए, कृषि, सिंचाई, विनिर्माण, ऊर्जा ऊर्जा निर्माण, परिवहन, संचार, सामाजिक अवसंरचना और सेवाओं के विकास के लिए इसका कार्यक्रम बनाना और इसको लागू करना। तो ये किस में आता है? ये आता है खंडीय नियोजन में, मतलब पार्ट पार्ट करके जो प्लानिंग की जाती है उसमें आता है खंडीय नियोजन में। और इसके अलावा दूसरा नियोजन कौन सा था? प्रादेशिक नियोजन। तो इसके बारे में क्या कह रहा है कि इसके बारे में कह रहा है किसी भी देश में सभी क्षेत्रों में एक समान आर्थिक विकास नहीं हुआ है। बिल्कुल सही बात है। भारत के संदर्भ में ही अगर देख ले तो क्या पूरे भारत के सभी राज्यों में एक समान विकास हुआ है? नहीं। हम खुद अपने बिहार राज्य को अगर देखें तो हमारा बिहार राज्य अन्य राज्यों की अपेक्षा काफ़ी पिछड़ा हुआ है। तो इसी के बारे में कह रहा है कि कुछ क्षेत्र बहुत अधिक विकसित हैं तो कुछ पिछड़े हुए हैं। विकास का यह असमान प्रतिरूप सुनिश्चित करता है कि नियोजक एक स्थानिक परिप्रेक्ष्य अपनाए तथा विकास में प्रादेशिक असंतुलन कम करने के लिए योजना बनाए। तो इसमें कहा रहा है कि अभी तक जो हो चुका वो तो हो चुका, लेकिन अब हमारी जिम्मेदारी है कि विकास का एक ऐसा खाका तैयार किया जाए कि सभी क्षेत्रों का समान रूप से विकास हो। यानी कि जिन क्षेत्रों में विकास अभी तक नहीं पहुंचा है उन क्षेत्रों का भी जो प्रॉपर विकास हो, तो ऐसी एक प्लानिंग की जानी चाहिए। नियोजक यानी प्लानर एक ऐसा प्लान करे जिससे सारे क्षेत्रों का समान रूप से विकास हो, या प्रादेशिक असंतुलन जो है, जो कहीं कम विकास है कहीं ज़्यादा विकास है, उस असंतुलन को कम से कम करने का प्रयास किया जाए। ठीक है, इस प्रकार के नियोजन को प्रादेशिक नियोजन कहते हैं। यानी प्रदेशों का जो नियोजन होता है कम विकास और ज़्यादा विकास के आधार पर, जहाँ कम विकास हुआ है वहाँ क्रमशः ज़्यादा विकास करेंगे, और जहाँ बहुत ज़्यादा विकास पहले हो चुका है वहाँ थोड़ा कम विकास करके दोनों के बीच के जो असंतुलन को है उसको कम करने का प्रयास किया जाता है। तो ऐसे नियोजन को क्या कहते हैं? प्रादेशिक नियोजन। इसके अलावा एक और होता है लक्ष्य क्षेत्र नियोजन। जो क्षेत्र आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं उन क्षेत्रों में नियोजन प्रक्रम को विशेष ध्यान देना चाहिए। यानी कि जिन क्षेत्रों में विकास इतना नहीं हो पाया है उन क्षेत्रों में प्लानिंग जो होती है उस पर विशेष ध्यान देना चाहिए। जैसा कि आप जानते हैं कि एक क्षेत्र का आर्थिक विकास उसके संसाधनों पर आधारित होता है। बिल्कुल किसी भी क्षेत्र में, जैसे Bihar की अगर हम बात करें तो Bihar में खनिज संसाधन वगैरह काफ़ी कम पाए जाते हैं। तो हम ऐसा भी कहते हैं कि Bihar में कुछ है ही नहीं, इसलिए विकास नहीं हो पाया है। अपेक्षाकृत रूप से अगर झारखंड को देखें तो झारखंड में खनिज काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। झारखंड का जो विकास का एक आधार है वो उसका खनिज है। खनिज से झारखंड में काफ़ी अर्थ का निर्माण होता है, पैसे का निर्माण होता है, ठीक है, तो वहाँ पे विकास ज़्यादा होता है। तो किसी भी क्षेत्र का जो आर्थिक विकास है वो वहाँ के संसाधनों पर आधारित होता है। और संसाधनों में ऐसा नहीं है कि सिर्फ खनिज है, खनिज का मैंने बस उदाहरण दिया। हर प्रकार के संसाधन, चाहे वो वन संसाधन हो, खनिज संसाधन हो, उद्योग धंधे हो, वो भी संसाधन के रूप में है। तो जहाँ जितना ज़्यादा संसाधन होगा वहाँ उतना क्या होगा, विकास होगा। लेकिन कभी-कभी संसाधनों से भरपूर क्षेत्र भी पिछड़े रह जाते हैं। उदाहरण के लिए आर्थिक विकास के लिए संसाधनों के साथ-साथ तकनीकी और निवेश की आवश्यकता होती है। जैसे कभी-कभी ऐसा होता है कि ऐसा भी सच नहीं है कि जहाँ संसाधन है वहाँ पे बहुत ज़्यादा विकास हो रहा है। कभी-कभी क्या होता है कि तकनीक, यानी विकास करने के लिए एक निश्चित तकनीक की ज़रूरत होगी और निवेश, निवेश यानी कि पैसे की ज़रूरत होगी। तो संसाधनों के साथ-साथ जब तकनीक और निवेश आते हैं तब उस क्षेत्र का विकास जो है वो संभव हो पाता है। लगभग डेढ़ दशक के नियोजन अनुभवों से यह महसूस किया गया है कि आर्थिक विकास में क्षेत्रीय असंतुलन प्रबलित हो रहा था। यानी जो प्लानिंग की जा रही थी पंचवर्षीय योजनाओं के माध्यम से और, और सारे योजनाओं के माध्यम से, तो उसमें देखा गया कि आर्थिक विकास में क्षेत्र का जो असंतुलन है वो प्रबलित हो रहा था, यानी कि वो एक मेजर फैक्टर, एक मुख्य कारक जो है क्षेत्रीय असंतुलन, वो बाधा के रूप में आ रहा था। ठीक है, क्षेत्रीय एवं सामाजिक विषमताओं की प्रबलता को काबू में रखने के क्रम में योजना आयोग ने लक्ष्य क्षेत्र तथा लक्ष्य समूह योजना उपागमों को प्रस्तुत किया है। तो ये जो क्षेत्रों में एक असंतुलन की स्थिति थी, इसको दूर करने के लिए योजना आयोग, पहले योजना आयोग हुआ करता था, इसकी जगह अब नीति आयोग ने ले लिया है। ठीक है, लक्ष्य क्षेत्र तथा लक्ष्य समूह योजना उपागमों को प्रस्तुत किया है। लक्ष्य क्षेत्रों की ओर इंगित कार्यक्रमों के कुछ उदाहरणों में कमान नियंत्रित क्षेत्र विकास कार्यक्रम। अब लक्ष्य क्षेत्र यानी लक्ष्य क्षेत्र के कार्यक्रमों में कुछ कार्यक्रम बनाए गए, कैसे, मतलब क्या करने के लिए कार्यक्रम बनाए गए, उन क्षेत्रों का विकास करने के लिए। अब इन्हीं कार्यक्रमों के कुछ उदाहरणों को हम लोग देखेंगे। इसमें है पहला कमान नियंत्रित क्षेत्र विकास कार्यक्रम। इसके उदाहरण है, यानी कि लक्ष्य क्षेत्रों की ओर इंगित कार्यक्रमों में सॉरी लक्ष्य क्षेत्रों की ओर इंगित कार्यक्रम में एक हो गया कमान नियंत्रित क्षेत्र विकास कार्यक्रम। कमान नियंत्रित क्षेत्र का अर्थ होता है कि वैसा सारा क्षेत्र जिसमें कोई भी नदी, नहर या इन सारी चीज़ों के द्वारा सिंचाई की व्यवस्था की जा सके, यानी किसी भी नदी समूह या फिर नहर के समूहों द्वारा अगर एक क्षेत्र है उसमें सिंचाई की जा रही है तो वो उस नदी या फिर नहर का कमान नियंत्रित क्षेत्र कहा जाएगा, ठीक है। तो कमान नियंत्रित क्षेत्र का विकास कार्यक्रम, उसके अलावा सूखाग्रस्त क्षेत्र विकास कार्यक्रम, ये दूसरा हो गया सूखाग्रस्त क्षेत्र विकास कार्यक्रम, यानी सूखाग्रस्त जो क्षेत्र हैं उनके विकास के लिए कार्यक्रम बनाया गया। उसके अलावा पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम, पर्वतीय क्षेत्रों में आपको पता है कि हर चीज़, सड़क बनाना हो चाहे पुल बनाना हो, काफ़ी कठिन होता है और इस वजह से ये जो क्षेत्र है ये पिछड़े रह जाते हैं, लेकिन उसको दूर करने के लिए पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम भी बनाया गया। इसके साथ ही लघु कृषक विकास संस्था, आपको पता है कि अनादिकाल से ही भारत में जो छोटे किसान हैं, लघु कृषक जो है, उनकी स्थिति काफ़ी ज़्यादा खराब रही है, तो उन लघु कृषकों के विकास के लिए लघु कृषक विकास संस्था और सीमांत किसान विकास संस्था, यानी कि सबसे जो हाशिए के किसान हैं, सबसे अंतिम क्षेत्र के किसान हैं, उनके विकास के लिए सीमांत किसान विकास संस्था आदि कुछ लक्ष्य समूह ये कार्यक्रम के उदाहरण हैं। कौन से कार्यक्रम का उदाहरण है? लक्ष्य क्षेत्रों की विकास के लिए जो कार्यक्रम बनाए गए हैं उसके उदाहरण हैं, ठीक है। आठवीं पंचवर्षीय योजना में पर्वतीय क्षेत्रों तथा उत्तर पूर्वी राज्यों, जनजातीय एवं पिछड़े क्षेत्रों में अवसंरचना को विकसित करने के लिए विशिष्ट क्षेत्र योजना को तैयार किया गया। ये यहाँ से ऑब्जेक्टिव बन सकता है कि कौन सी पंचवर्षीय योजना में पर्वतीय क्षेत्रों तथा उत्तर पूर्वी राज्यों, जिसको हम नॉर्थ ईस्ट के राज्य कहते हैं, जनजातीय एवं पिछड़े क्षेत्रों में अवसंरचना को विकसित करने के लिए विशिष्ट क्षेत्र योजना को तैयार किया गया। कौन सी पंचवर्षीय योजना में? तो आंसर होगा आठवीं पंचवर्षीय योजना में, ठीक है। आगे अब पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम जो हमने यहाँ पे पढ़ा था, पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम, इसको थोड़ा हम हम लोग और डिटेल में इसके ऊपर चर्चा करेंगे। पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रमों को पांचवी पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किया गया। तो प, जो पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम है पहली बार कब स्टार्ट किया गया? पांचवी पंचवर्षीय योजना योजना में इसको स्टार्ट किया गया। इसके अंतर्गत उत्तर प्रदेश के सारे पर्वतीय जिले, यानी कि वर्तमान उत्तराखंड, आपको पता है उत्तराखंड का विभाजन कब हुआ था? उत्तराखंड का विभाजन हुआ था उत्तर प्रदेश से अलग एक अलग राज्य बनाया गया था उत्तराखंड के नाम से, जिसमें लगभग उसके सारे जो पर्वतीय इलाके हैं, पहाड़ी इलाके हैं, वो चले गए थे। और ये विभाजन जो हुआ था वो हुआ था मेरे ख्याल से 9 नवंबर 2000 को, ठीक है। और 15 नवंबर 2000 को बिहार से झारखंड को अलग किया गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट्स है, आप याद रखना। तो उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड को अलग किया गया था 9 नवंबर 2000 को और बिहार से झारखंड को अलग किया गया था 15 नवंबर 2000 को। मिकिर पहाड़ी और असम की उत्तरी कछार की पहाड़ियाँ, ये सारे जो पहाड़ी इलाके हैं इनके विकास के लिए पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम बनाए गए थे। तो कौन-कौन से हैं? पहले तो उत्तर प्रदेश के सारे पर्वतीय जिले, फिर हो गए मिकिर पहाड़ी और असम की उत्तरी कछार की पहाड़ियाँ, पश्चिम बंगाल का दार्जिलिंग जिला और तमिलनाडु के नीलगिरी आदि को मिलाकर कुल पंद्रह जिले इसमें शामिल हैं। टोटल कितने जिले शामिल हैं? पंद्रह जिले। उन्नीस सौ इक्यासी में पिछड़े क्षेत्रों पर राष्ट्रीय समिति ने उन सभी पर्वतीय क्षेत्रों को पिछड़े पर्वतीय क्षेत्रों में शामिल करने की सिफारिश की जिनकी ऊंचाई जो है 600 मीटर से अधिक है। तो उन्नीस सौ इक्यासी में पिछड़े क्षेत्रों पर राष्ट्रीय समिति बनाई गई और उन सभी पर्वतीय क्षेत्रों को पिछड़े पर्वतीय क्षेत्रों में शामिल करने की सिफारिश की जिनकी ऊंचाई क्या थी, 600 मीटर से अधिक है और जिसमें जनजातीय उपयोजना लागू नहीं है। यानी जनजातीय उपयोजना अगर ऑलरेडी लागू नहीं है तो उन क्षेत्रों को पिछड़े क्षेत्रों पर राष्ट्रीय समिति ने उन पर्वतीय क्षेत्रों को पिछड़े पर्वतीय क्षेत्रों में शामिल करने की सिफारिश की। ठीक है, पिछड़े क्षेत्रों के विकास के लिए बनी राष्ट्रीय समिति ने निम्नलिखित बातों को ध्यान में रखकर पहाड़ी क्षेत्रों में विकास के लिए सुझाव दिया। तो पिछड़े क्षेत्रों के विकास के लिए जो राष्ट्रीय समिति बनाई गई तो उन लोगों ने कुछ पॉइंट्स बनाए और इन पॉइंट के आधार पर पहाड़ी क्षेत्रों में जो विकास कार्यक्रम है उसको करने के सुझाव दिया। पहला, सभी लोग लाभान्वित होने चाहिए, केवल प्रभावशाली व्यक्ति नहीं। यानी इस क्षेत्र के सारे लोगों को ये जो कार्यक्रम चलाया जा रहा है उससे फ़ायदा होना चाहिए, नहीं कि इसके जो पैसे वाले लोग हैं उनका फ़ायदा हो और जो गरीब तबके के लोग हैं उनका फ़ायदा नहीं हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। दूसरा, स्थानीय संसाधनों और प्रतिभाओं का विकास किया जाना चाहिए। ठीक है। तीसरा, जीविका निर्वाह अर्थव्यवस्था को निवेश उन्मुखी बनाना। जीविका निर्वाह अर्थव्यवस्था मतलब वैसी अर्थव्यवस्था जिसमें कुछ मतलब अपने जीवन को चलाने भर के लिए जो अर्थव्यवस्था होती है, जीवन निर्वाह अर्थव्यवस्था, जिसमें अधिशेष नहीं बचता है, पैसा बचता नहीं है आगे के लिए या सेव करने के लिए, वैसी अर्थव्यवस्था को कहते हैं जीविका निर्वाह अर्थव्यवस्था। तो इसको निवेश उन्मुखी बनाना कि इसमें और पैसा इन्वेस्ट करके इसको और बेहतर बनाने की कोशिश की जाए। चौथा हो गया, अंतः प्रादेशिक व्यापार में पिछड़े क्षेत्रों का शोषण ना हो। यानी जो राज्य के अंदर के जो व्यापार वाले क्षेत्र हैं जहां व्यापार किया जा रहा है उसमें पिछड़े क्षेत्रों का शोषण नहीं होना चाहिए किसी भी तरीके से। पांचवा है, पिछड़े क्षेत्रों की बाजार व्यवस्था में सुधार करके श्रमिकों को लाभ पहुंचाना। यानी पिछले पिछड़े क्षेत्रों में जो बाजार व्यवस्था है वो परंपरागत पुराने तरीके की बाजार व्यवस्था है, तो उसमें सुधार करके श्रमिकों को जिस जिस पद्धति से ज़्यादा से ज़्यादा लाभ हो उसके लिए कोशिश करना। और छठा है, पारिस्थितिकीय संतुलन बनाए रखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। और विकास विकास तभी होता है जब वो पारिस्थितिकीय संतुलन बनाए रख सकता है, यानी कि पर्यावरण को हम इग्नोर ना करें, पर्यावरण की पर्यावरण के नुकसान को ध्यान में रखते हुए हम विकास करें कि पर्यावरण का किसी भी तरीके से नुकसान ना हो पाए। और यहीं से जो है एक सतत पोषणीय विकास की जो अवधारणा है वो यहाँ से पैदा होती है कि हम विकास तो करें बट विकास के दौड़ में हम इतने अंधे ना हो जाए कि हम पर्यावरण को ही नष्ट कर बैठे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पहाड़ी क्षेत्र के विकास की विस्तृत योजनाएं इनके स्थलाकृतिक, पारिस्थितिकीय, सामाजिक तथा आर्थिक दशाओं को ध्यान में रखकर बनाई गई। तो पहाड़ी क्षेत्र के विकास की जो विस्तृत योजनाएं बनाई गई, किन किन चीज़ों को ध्यान में रखकर बनाई गई? स्थलाकृतिक यानी कि वहाँ की स्थलाकृति कैसी है, पारिस्थितिकीय पर्यावरण कैसा है, सामाजिक यानी समाज कैसा है, और आर्थिक दशाएं ऑलरेडी वहाँ की कैसी है, उसको ध्यान में रखकर बनाई गई। ये कार्यक्रम पहाड़ी क्षेत्रों में बागवानी का विकास, पहाड़ी क्षेत्रों में बागवानी का विकास, रोपण कृषि, पशुपालन, मुर्गी पालन, वानिकी, लघु तथा ग्रामीण उद्योगों का विकास करने के लिए स्थानीय संसाधनों को उपयोग में लाने के उद्देश्य से बनाए गए। वानिकी, लघु तथा ग्रामीण उद्योगों का विकास करने के लिए स्थानीय संसाधनों को उपयोग में लाने के उद्देश्य से बनाए गए। ठीक है, कौन से? पर्वतीय क्षेत्र विकास कार्यक्रम में जो है विकास के लिए क्या क्या किया गया? तो बागवानी का विकास किया गया, रोपण कृषि का विकास किया गया, पशुपालन का विकास किया गया, मुर्गी पालन का विकास किया गया, वानिकी, लघु तथा ग्रामीण उद्योग यानी छोटे उद्योग जो घरेलू उद्योग होते हैं ना, इसका विकास करने के लिए स्थानीय संसाधनों को उपयोग में लाने के उद्देश्य से जो है वो बनाए गए। आगे, सूखा संभावी क्षेत्र विकास कार्यक्रम। इस कार्यक्रम की शुरुआत चौथी पंचवर्षीय योजना में हुई। इसका उद्देश्य सूखा संभावी क्षेत्र में लोगों को रोजगार उपलब्ध करवाना। तो एक इंपॉर्टेंट जो है ऑब्जेक्टिव यहाँ से बन जाएगा कि सूखा संभावी क्षेत्र विकास कार्यक्रम कौन सी पंचवर्षीय योजना में शुरू हुई, तो ये आंसर होगा चौथी पंचवर्षीय योजना इसमें शुरू हुई। इसका उद्देश्य सूखा संभावी क्षेत्र में लोगों को रोजगार उपलब्ध करवाना और सूखे के प्रभाव को कम करने के लिए उत्पादन के साधनों को विकसित करना था। पांचवी पंचवर्षीय योजना में इसके कार्य क्षेत्र को और विकसित किया गया। चौथी पंचवर्षीय योजना में इसकी शुरुआत हुई किसकी? सूखा संभावी क्षेत्र विकास कार्यक्रम की, और पांचवी पंचवर्षीय योजना में इसके कार्य क्षेत्र को और विस्तृत किया गया। प्रारंभ में इसके कार्य प्रारंभ में इस कार्यक्रम के अंतर्गत ऐसे सिविल निर्माण कार्यों पर बल दिया गया जिनमें अधिक श्रमिकों की आवश्यकता होती है, परंतु बाद में इसमें सिंचाई परियोजनाओं, भूमि विकास कार्यक्रमों, वनीकरण, चरागाह विकास और आधारभूत ग्रामीण अवसंरचना जैसे विद्युत, सड़कों, बाजार, ऋण सुविधाओं और सेवाओं पर जोर दिया गया। तो इन सूखा संभावी क्षेत्र का विकास के लिए किस किस कार्यक्रमों पर पहले ध्यान दिया गया? पहले तो सिविल निर्माण कार्य किए गए। सिविल निर्माण कार्य मतलब जो ये कह लीजिए कि जनता के लिए जो ज़रूरी चीज़ों का निर्माण होता है, जैसे सड़कों का निर्माण हो गया, सार्वजनिक शौचालयों का निर्माण हो गया, तो इस तरीके के निर्माण पर पहले बल दिया गया विकास करने के लिए। पर इसके बाद इसमें क्या-क्या शामिल किया गया? सिंचाई परियोजनाएं लाई गई। सबसे इंपॉर्टेंट तो यही होगा ना कि जो क्षेत्र अगर सूखा प्रभावी क्षेत्र है, सूखे से सूखे से परेशान अगर कोई क्षेत्र है, सूखे से मारा हुआ क्षेत्र है, तो वहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट क्या चीज़ हो सकती है? सिंचाई परियोजना। उसके बाद भूमि विकास कार्यक्रम, भूमि की क्वालिटी में किस तरीके से हम बेहतरी ला सकते हैं। वनीकरण यानी कि पेड़ लगाए जाए, पेड़ लगाए जाएंगे तो टाइम पर बारिश होने की संभावना रहेगी। चारागाह का विकास, चारागाह का विकास किया जाएगा तो पशु, पशुओं के लिए बेहतर चारा मिलेगा, तो पशुओं के स्वास्थ्य में भी वृद्धि होगी और जो दुधारू पशुएं हैं वो बेहतर दूध वगैरह देंगे तो उससे क्या होगा, आर्थिक विकास होगा। और आधारभूत ग्रामीण अवसंरचना जैसे विद्युत, सड़क, बाजार, ऋण सुविधा और सेवाओं पर जोर दिया गया ओवरऑल विकास के लिए। पिछड़े क्षेत्रों के विकास की राष्ट्रीय समिति ने इस कार्यक्रम के क्रियान्वयन की समीक्षा की, जिसमें यह पाया कि यह कार्यक्रम मुख्यतः कृषि तथा इससे संबद्ध सेक्टरों के विकास तक ही सीमित है और पर्यावरणीय संतुलन पुनः स्थापन पर इस इसमें विशेष बल दिया गया। तो पिछड़े क्षेत्रों के विकास की राष्ट्रीय समिति ने इस कार्यक्रम के क्रियान्वयन की समीक्षा की कि इस कार्यक्रम को कितने बढ़िया तरीके से क्रियान्वित किया जा रहा है, जिसमें यह पाया गया कि यह कार्यक्रम मुख्यतः कृषि तथा इससे संबद्ध सेक्टरों के विकास तक ही सीमित है और पर्यावरणीय संतुलन पुनः स्थापन पर इसमें विशेष बल दिया गया, यानी कि पर्यावरण का दोहन इसमें ना किया जाए, पर्यावरण का जो संतुलन है उसको स्थापित किया जाए। ठीक है, जनसंख्या वृद्धि के कारण लोग कृषि के लिए सीमांत भूमि का उपयोग करने के लिए बाध्य हैं, जिससे पारिस्थितिकीय निम्नीकरण हो रहा है। तो इसमें क्या हुआ था कि जनसंख्या की वृद्धि जब होती है तो लोग जो लास्ट बची हुई ज़मीन रहती है, सीमांत भूमि का यही अर्थ होगा कि जो भूमि एकदम लास्ट लास्ट तक बची हुई होगी, मतलब जिस भूमि का उपयोग नॉर्मल तौर पर आप खेती के लिए नहीं करेंगे, तो जब जनसंख्या बढ़ने लगेगी तो जब जगह ही नहीं बचेगा तो लास्ट में जो ज़मीन पर या मान लीजिए वन लगाए गए हैं उसको साफ करके जिस भूमि का आप नॉर्मल तरीके से ऐसे यूज़ नहीं करेंगे तो उस सीमांत भूमि का उपयोग करने के लिए लोग बाध्य हो जाते हैं, क्योंकि जनसंख्या बढ़ेगी तो उस जनसंख्या के सर्वाइवल के लिए, उस जनसंख्या के जीवित रहने के लिए भाई खेत वगैरह तो चाहिए, अनाज लगेगा, घर बनेगा, तभी तो फसल हो गए और लोग रहेंगे। तो सीमांत भूमि का उपयोग करने के लिए बाध्य है, जिससे पारिस्थितिकीय निम्नीकरण हो रहा है, यानी पेड़ पौधे कट रहे हैं और पेड़ पौधे कटने से क्या होता है, पर्यावरण में असंतुलन बनता है। अतः सूखा संभावी क्षेत्रों में वैकल्पिक रोजगार अवसर पैदा करने की आवश्यकता है। कृषि के अलावे दूसरे रोजगार उत्पन्न करने की आवश्यकता है, क्योंकि कृषि अगर मेन रोजगार रहेगा ना तो, तो जंगल कटते ही रहेंगे, और जंगल जब कटते ही रहेंगे तो, तो पारिस्थितिकी निम्नीकरण जो है वो और ज़्यादा होते रहेगा। तो कृषि के अलावे जो दूसरे रोजगारों की संभावना वहाँ पर बन सकती है उस पर ध्यान देने के लिए कहा गया। ठीक है, इन क्षेत्रों का विकास करने की अन्य रणनीतियों में सूक्ष्म स्तर पर समन्वित जल संभर विकास कार्यक्रम अपनाना शामिल है, यानी छोटे स्तर पर जल संभर विकास कार्यक्रम, यानी पानी का स्टॉक करके उससे जो जल की जो आपूर्ति है उसको बेहतर बनाने की कोशिश करना, ये जल संभर विकास कार्यक्रम के अंतर्गत आता है, इसमें शामिल है। सूखा संभावी क्षेत्रों के विकास की रणनीति में जल, मिट्टी, पौधों, मानव तथा पशु जनसंख्या के बीच पारिस्थितिकीय संतुलन पुनः स्थापन पर मुख्य रूप से ध्यान दिया जाना चाहिए, क्योंकि कृषि भूमि बहुत ज़्यादा यूज़ कर ली गई थी, जो जंगल की भूमि थी उसको कृषि कार्यों में बहुत ज़्यादा यूज़ कर लिया गया था। तो बाद में क्या किया गया कि सूखा संभावी क्षेत्रों के विकास की रणनीति में जो है जल, मिट्टी, पौधों, मानव तथा पशु जनसंख्या के बीच एक बैलेंस बनाने की कोशिश की गई, पारिस्थितिकीय संतुलन बनाने की कोशिश की गई और इसको पुनः स्थापन पर मुख्य रूप से ध्यान देने के लिए कहा गया। ठीक है, 1967 में योजना आयोग ने देश में सड़सठ जिलों की पहचान सूखा संभावी क्षेत्र जिलों के रूप में की। ठीक है, उन्नीस सौ सड़सठ में योजना आयोग ने देश में कुल कितने जिलों की पहचान सूखा संभावी जिलों के रूप में की? तो आंसर है सड़सठ जिलों की पहचान सूखा संभावी जिलों के रूप में की। उन्नीस सौ बहत्तर में सिंचाई आयोग ने तीस प्रतिशत सिंचित क्षेत्र का मापदंड लेकर सूखा संभावी क्षेत्रों का परिसीमन किया। उन्नीस सौ बहत्तर में जो सिंचाई आयोग था उसने ये डिसाइड किया कि तीस प्रतिशत जो सिंचित क्षेत्र है उसका मापदंड लेकर सूखा संभावी क्षेत्रों का परिसीमन किया, यानी कि उसकी सीमा निर्धारित की कि कितने प्रतिशत जो क्षेत्र हैं वो सूखा संभावी क्षेत्र है। भारत में सूखा संभावी क्षेत्र मुख्यतः कहाँ कहाँ मिले? राजस्थान, गुजरात, पश्चिमी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र के मराठवाड़ा क्षेत्र, आंध्र प्रदेश के रायलसीमा और तेलंगाना पठार, कर्नाटक पठार और तमिलनाडु की उच्च भूमि तथा आंतरिक भाग के शुष्क और अर्ध शुष्क भागों में फैले हुए हैं। तो भारत के सूखा संभावी क्षेत्र कहाँ कहाँ फैले हुए हैं? राजस्थान, गुजरात, पश्चिमी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र के मराठवाड़ा क्षेत्र, आंध्र प्रदेश के रायलसीमा और तेलंगाना पठार, कर्नाटक पठार और तमिलनाडु की उच्च भूमि तथा आंतरिक भाग के शुष्क और अर्धशुष्क भागों में ये जो है ये फैले हुए हैं। पंजाब, हरियाणा और उत्तरी राजस्थान के सूखा प्रभावी क्षेत्र सिंचाई के प्रसार के कारण सूखे से बच जाते हैं। आपको पता होगा कि पंजाब, हरियाणा और उत्तरी राजस्थान से होकर ये जो एक नहर बहती है, इंदिरा गांधी नहर, पुरानी नहर है, तो इन क्षेत्रों में सिंचाई की व्यवस्था इन नहर नहरों के माध्यम से हो गई है। तो यहाँ पर जो है ये सूखा संभावी क्षेत्र अब नहीं है, अब यहाँ पे अच्छी खासी सिंचाई की व्यवस्था हो गई है। ठीक है, और एक केस अध्ययन है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन हम एक बार इसको देख लेंगे। भरमौर जनजातीय क्षेत्र में हिमाचल के प्रदेश की चंबा जिले की दो तहसीलें भरमौर और होली शामिल है। ये एक जगह का एक वर्णन किया गया है, केस स्टडी है। बहुत आगे जब आगे पढ़ेंगे ना तो किसी चीज़ को समझने के लिए, किसी टॉपिक को समझने के लिए केस स्टडीज़ का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है। केस स्टडी किया जाता है कि आप जो चीज़ें पढ़ रहे हैं उस क्षेत्र में अगर वो चीज़ें हैं तो उस पर किस तरीके की क्या चीज़ें, क्या कौन से जो है कदम उठाए गए हैं। तो इसके बारे में डिफरेंट तरीके से बताया जाता है और ये आप जब पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा क्या बताने की कोशिश की गई है। यहाँ से ऑब्जेक्टिव बन सकता है, इसलिए हम लोग एक बार इसको देख लेंगे। तो यह 21 नवंबर 1975 से अधिसूच-, अधिसूचित जनजातीय क्षेत्र है। कौन सा जनजातीय क्षेत्र में? हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले की दो तहसीलें जो हैं, भरमौर और होली, ये 21 नवंबर 1975 से अधिसूचित जनजातीय क्षेत्र है। इस क्षेत्र में गद्दी जनजातीय समुदाय का आवास है। एक जनजातीय समुदाय है कौन सी? गद्दी। तो इस जनजातीय समुदाय का आवास है। इस समुदाय की हिमालय क्षेत्र में अपनी एक अलग पहचान है, क्योंकि गद्दी लोग ऋतु प्रवास करते हैं तथा गद्दियाली भाषा में बात करते हैं। अब ऋतु प्र-, प्रवास किसको कहते हैं, आपने पहले पढ़ा होगा। देखिए, पहाड़ी इलाकों में ऋतु प्रवास किया जाता है। इसमें क्या होता है कि जो जनजातियाँ होती हैं वो गर्मी के समय में पहाड़ों के ऊपर रहने चली जाती है, ठीक है, क्योंकि ऊपर पहाड़ का मौसम ठंडा होता है तो वहाँ पे रहने चली जाती है गर्मी के टाइम में। और जब पहाड़ों पर बर्फ़ पड़ने लगती है तो वो लोग नीचे तराई क्षेत्र में आ जाते हैं शीतकाल के मौसम में। तो यही, यही जो जगह बदल बदल कर रहने की जो प्रक्रिया अपनाई जाती है इन जनजातीय लोगों द्वारा, इसको हम ऋतु प्रवास के नाम से जानते हैं। और इन लोगों की भाषा कौन सी है? गद्दियाली भाषा में ये लोग बात करते हैं। भरमौर जनजातीय क्षेत्र में जलवायु जो है वो कठोर है, आधारभूत संसाधन कम है और पर्यावरण भंगुर है, ठीक है। इन कारकों, इन कारकों ने इस क्षेत्र की अर्थव्यवस्था और समाज को प्रभावित किया है। यानी कि भरमौर जनजातीय क्षेत्र में जो है जलवायु कठोर है, आधारभूत संसाधन वगैरह जो है वो बहुत कम है और पर्यावरण भी भंगुर है, ठीक है। पर्यावरण हमेशा एक तरीके का नहीं रहता है, तो जीवन जीने के लिए जो स्थितियां हैं ये बहुत अच्छी नहीं है यहाँ पे। तो इन कारकों ने इस क्षेत्र की अर्थव्यवस्था और समाज को प्रभावित किया है। 2011 की जनगणना के अनुसार 2011 में जनगणना हुई थी और हर 10 साल पर जनगणना होती है। 2021 में जनगणना होनी थी जो अभी तक हुई नहीं है। तो जब नई वाला, नया वाला डेटा जब आ जाएगा 2021 में, तो हम जो भी आगे का पढ़ेंगे वो 2021 की जनगणना के अनुसार पढ़ेंगे। और अभी तक जो हमारा डेटा है वो चल रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार। तो भरमौर उपमंडल की जनसंख्या कितनी थी? 39,113 थी, अर्थात 21 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। आप देख रहे हैं कि काफ़ी कम लोग जो है प्रति वर्ग किलोमीटर बसे हुए हैं। यह हिमाचल प्रदेश के आर्थिक और सामाजिक रूप से सबसे पिछड़े इलाकों में से एक है। कौन सा? भरमौर। ऐतिहासिक तौर पर गद्दी जनजाति ने भौगोलिक और आर्थिक अलगाव का अनुभव किया है और सामाजिक आर्थिक विकास से वंचित रही है। इनका आर्थिक आधार मुख्य रूप से कृषि और इससे संबंधित क्रिया है, जैसे भेड़ और बकरी पालन है। तो जी, जीवन इन लोगों का काफ़ी कठोर है। एक तो इनकी जनसंख्या भी कम ही है, 39,113 है, 21 व्यक्ति मात्र प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं और कृषि और उससे, उसके, उसके ऊपर आधारित जो चीज़ें हैं वो करते हैं, जैसे भेड़ और बकरी पालन इनका मुख्य उद्योग है। इसके ये करके ये लोग क्या करते हैं, अपना जीवन बसर करते हैं। भरमौर जनजातीय क्षेत्र में विकास की प्रक्रिया 1970 के दशक में शुरू हुई। तो इस क्षेत्र का विकास कब से शुरू हुआ? 1970 के दशक में। तो और कैसे विकास किया गया? जब गद्दी लोगों को अनुसूचित जनजातियों में शामिल कर लिया गया। तो गद्दी जाति को अनुसूचित जनजातियों में कब शामिल किया गया? 1970 के दशक में। 1974 में पांचवी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत जनजातीय उपयोजना प्रारंभ हुई और भरमौर को हिमाचल प्रदेश में पाँच में से एक समन्वित जनजातीय विकास परियोजना आईटीडीपी में आईटीडीपी का दर्जा मिला। इस क्षेत्र विकास योजना का उद्देश्य गद्दियों के जीवन स्तर में सुधार करना और भरमौर तथा हिमाचल प्रदेश के अन्य भागों के भागों के बीच में विकास विकास के स्तर में अंतर को कम करना है। इस योजना के अंतर्गत परिवहन तथा संचार, इस योजना के अंतर्गत जो है भरमौर के विकास के लिए परिवहन तथा संचार, कृषि और इससे संबंधित क्रियाओं तथा सामाजिक और सामुदायिक सेवा के विकास को सर्वाधिक प्राथमिकता दी गई, जिससे इस क्षेत्र का विकास संभव हो पाया। तो इस क्षेत्र में जनजातीय समन्वित विकास उपयोजना का सबसे महत्वपूर्ण योगदान विद्यालयों, जन स्वास्थ्य सुविधाओं, पेयजल, सड़कों, संचार और विद्युत के रूप में अवसंरचना विकास है। परंतु होली और खणी क्षेत्रों में रावी नदी के साथ बसे गांव अवसंरचना विकास से सबसे अधिक लाभान्वित हुए। तुंदाह और कुगती क्षेत्रों के दूर दराज के गांव अभी भी इस विकास की परिधि से बाहर है। तो यहाँ पे एक छोटा सा उदाहरण दिया गया कि जो भर कौन से गांव का नाम था, ये जो दो गांव थे भरमौर और होली, ये जो पहले बहुत मतलब पिछड़े हुए गांव थे, तो इसमें जब क्या हुआ, जब जनजातियों का, इनको जब जनजातियों का दर्जा दिया गया, अनुसूचित जनजातियों का दर्जा दिया गया और उसके बाद धीरे धीरे करके इन क्षेत्रों का विकास किया गया। और इन क्षेत्रों का विकास करने के लिए कौन कौन सी चीज़ें की गई, इन क्षेत्रों का विकास करने के लिए विद्यालय, जन स्वास्थ्य सुविधाएं, पेयजल, सड़क, संचार और विद्युत के रूप में अवसंरचना विकास की गई। और इसके अलावा होनी और होली और खणी क्षेत्र, रावी नदी के साथ बसे गांव अवसंरचना विकास से सबसे अधिक लाभान्वित हुए। अवसंरचना का विकास किया गया तो ये सारे गांव सबसे ज़्यादा विकसित हुए, लेकिन तुंदा और कुगती क्षेत्रों के दूर दराज के गांव अभी भी इस विकास की परिधि से बाहर है। तो ये एक उदाहरण दिया गया कि जिन क्षेत्रों में विकास बहुत लेट से पहुंचा उन क्षेत्रों का विकास कैसे हुआ और किसी क्षेत्र का विकास करने के लिए किन किन चीज़ों का विकास करना ज़रूरी होता है। ठीक है, आगे आते हैं। जनजातीय समन्वित विकास उपयोजना उपयोजना लागू होने से हुए सामाजिक लाभों में साक्षरता दर के साक्षरता दर में तेजी से वृद्धि, लिंग अनुपात में सुधार और बाल विवाह में कमी शामिल है। जनजातीय समन्वित विकास उपयोजना लागू होने से हुए जो सामाजिक लाभ हुए उनमें कौन कौन से सामाजिक लाभ हुए? साक्षरता दर में तेजी से वृद्धि आई, लिंग अनुपात में सुधार हुआ, यानी पुरुष और स्त्री के लिंग अनुपात में, यानी बच्चों के लिंग अनुपात में, यानी लड़का लड़की का जो अनुपात होता है प्रति हजार पे, उसमें सुधार हुआ और बाल विवाह में कमी हुई। तो जनजातीय समन्वय विकास उपयोजना होने से ये सारे फायदे हुए। इस क्षेत्र में स्त्री साक्षरता दर आप सोच सकते हैं उन्नीस सौ इकहत्तर में एक दशमलव आठ आठ प्रतिशत था और वो दो हज़ार ग्यारह में बढ़कर पैंसठ प्रतिशत हो गया। सोच सोचिए, जिस क्षेत्र में मात्र एक या दो लोग शिक्षित थे, 2011 में वहाँ लगभग हर सौ में से पैंसठ लोग शिक्षित हो गए। तो काफ़ी बढ़िया विकास हुआ इन क्षेत्रों में। स्त्री और पुरुष साक्षरता दर में अंतर अर्थात साक्षरता में लिंग असमानता भी कम हुई है।
साक्षरता में लिंग असमानता मतलब हर पुरुष के ऊपर कितनी स्त्रियां शिक्षित हैं या स्त्री पुरुष का शिक्षा अनुपात कितना है, उसको हम कहेंगे स्त्री और पुरुष साक्षरता दर में लिंग असमानता। ये भी जो है वो कम हुई है, यानी कि पुरुषों की अपेक्षा स्त्रियों के साक्षरता दर में वृद्धि हुई है। गद्दियों की परंपरागत अर्थव्यवस्था जीवन निर्वाह कृषि व पशुचारण पर आधारित थी। तो गद्दियों की जो अर्थव्यवस्था थी वो किस पर आधारित थी? जीवन निर्वाह कृषि। जीवन निर्वाह कृषि किस प्रकार की कृषि होती है? जिसमें उतनी ही कृषि होती है जिसमें खा पी के गुजारा हो जाए, कुछ बचता नहीं है बेचने वगैरह के लिए, ठीक है। और पशुचारण यानी पशुओं को चराने जैसे कार्यों पर आधारित थी, जिसमें खाद्यान्नों और पशुओं के उत्पादन पर बल दिया जाता था। परंतु 20वीं शताब्दी के अंतिम तीन दशकों के दौरान भरमौर क्षेत्र में दालों और अन्य नकदी फसलों की खेती में बढ़ोतरी हुई। यानी पहले बस इतनी ही खेती की जाती थी कि खा पी के गुजारा हो जाए और पशु पाले जाते थे, लेकिन बाद में 20वीं शताब्दी के अंतिम तीन दशक, 20वीं शताब्दी के अंतिम तीन दशक कौन से होंगे? 1970 से लेकर 1999 तक, इन तीन दशकों में दालों और अन्य नकदी फसलों की खेती में जो है वो बढ़ोतरी हुई है। परंतु यहाँ खेती अभी भी परंपरागत तकनीकों से ही की जाती है, जो टेक्नोलॉजी है वो अभी तक नहीं पहुंची है, परंपरागत तरीकों से ही कृषि की जाती है, लेकिन पहले से बेहतर कृषि जो है वो की जाती है। इस क्षेत्र को अर्थव्यवस्था में पशुचारण के घटते महत्व को इस बात से आंका जा सकता है कि आज कुल पारिवारिक इकाइयों का दसवां भाग ही ऋतु प्रवास करता है। तो ये लोग अब घुमंतु प्रकार का जीवन व्यतीत नहीं करते हैं, ऋतु प्रवास नहीं करते, और कुल पारिवारिक इकाइयों का मात्र एक बटा दस हिस्सा जो है वही ऋतु प्रवास करता है, बाकी लोग अपना परमानेंट घर वगैरह बना के रह रहे हैं। परंतु गद्दी जनजाति आज भी बहुत गतिशील है, क्योंकि इनकी एक बड़ी संख्या शरद ऋतु में कृषि और मजदूरी करके आजीविका कमाने के लिए कांगड़ा और आसपास के क्षेत्रों में प्रवास करती है। लेकिन गद्दी जनजाति में अभी भी लोग जो है वो गतिशील है, क्योंकि एक बड़ी संख्या शरद ऋतु में खेती वगैरह करने के लिए, मजदूरी वगैरह करने के लिए आसपास के जिलों में, कांगड़ा और आसपास के क्षेत्रों में ये लोग क्या करते हैं, प्रवास कर जाते हैं। फिर वहाँ से एक ऋतु के बराबर जितने देर वहाँ पे रोजगार रहता है काम करके फिर अपने घर को वापस आते हैं। ठीक है, अब आते हैं दूसरा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट था, सतत पोषणीय विकास। इसके बारे में हम लोग अब डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, तो साधारणतया विकास शब्द से अभिप्राय समाज विशेष की स्थिति और उसके द्वारा अनुभव किए गए परिवर्तन की प्रक्रिया से होता है। तो साधारणतया विकास का क्या अर्थ होता है? समाज विशेष की स्थिति और उसके द्वारा अनुभव किए गए परिवर्तन की प्रक्रिया से विकास को हम निर्धारित करते हैं। मानव इतिहास के लंबे अंतराल में समाज और उसके जैव भौतिक पर्यावरण की निरंतर अंतःक्रियाएं समाज की स्थिति का निर्धारण करती है। तो मानव इतिहास के लंबे अंतराल में समाज और उसके जैव भौतिक पर्यावरण, यानी समाज और उसके आसपास के पर्यावरण, यानी उस समाज का पर्यावरण और उसके निरंतर अंतःक्रियाएं, उसमें किस प्रकार की क्रियाएं हो रही है, ये जो है समाज की स्थिति का क्या करती है, निर्धारण करती है।
मानव और पर्यावरण अंतःक्रिया की प्रक्रियाएं इस बात पर निर्भर करती है कि समाज में किस प्रकार की प्रौद्योगिकी विकसित की है और किस प्रकार की संस्थाओं का पोषण किया है। प्रौद्योगिकी और संस्थाओं ने मानव पर्यावरण अंतःक्रिया को गति प्रदान की है, तो इससे पैदा हुए संवेग ने प्रौद्योगिकी का स्तर ऊंचा उठाया है और अनेक संस्थाओं का निर्माण और रूपांतरण किया है। तो प्रौद्योगिकी और संस्थाएं मतलब टेक्नोलॉजी और कृषि से रिलेटेड जो भी संस्थाएं हैं, या फिर हम कहें कि अर्थव्यवस्था के विकास से ले सॉरी विकास से रिलेटेड जो भी संस्थाएं हैं, डिफरेंट तरीके के संस्थाएं बनाई गई, अलग-अलग संस्थाएं बनाई गई जिन्होंने विकास में अपना योगदान दिया और नई-नई टेक्नोलॉजी आई जिससे विकास की गति क्या हुई, तेज हुई। तो वही कह रहा है कि मानव पर्यावरण अंतःक्रिया को गति प्रदान की है इसने प्रौद्योगिकी और विभिन्न संस्थाओं ने। तो इससे पैदा हुए संवेग ने प्रौद्योगिकी का स्तर ऊंचा उठाया है। तो ये जो गति बढ़ी है तो इससे प्रौद्योगिकी का स्तर जो है वो भी ऊंचा उठा है और अनेक संस्थाओं का निर्माण और रूपांतरण किया है। अतः विकास एक बहुआयामी संकल्पना, बहुआयामी मतलब विकास के बहुत सारे रूप है। विकास एक डायरेक्शन में नहीं होता है, सिर्फ एक ही चीज़ में विकास नहीं होता है। जब किसी क्षेत्र का विकास होने लगता है ना तो बहुत सारी चीज़ों का विकास होता है। अगर आप कहें कि हमारे आसपास के क्षेत्र में विकास हो रहा है तो इसका अर्थ आप कैसे लगाएंगे? इसका अर्थ क्या सिर्फ आप ये लगाएंगे कि सिर्फ सड़कें बन रही हैं या सिर्फ बिजली आ रही है? जब विकास होता है तो सर्वांगीण विकास होता है, हर तरीके की चीज़ें होती है। आपके जो पर्यावरण परिवहन के साधन हैं वो सुलभ हो जाते हैं, सड़कें बनती है, बिजली आती है, शौचालय वगैरह बनते हैं। उसके अलावे जो इंटरनेट कनेक्टिविटी है, जो मान लीजिए कि बाहर की दुनिया से जो आपका कनेक्शन है, आप कितनी जल्दी एक जगह से दूसरी जगह पहुंच पाते हैं, तो ये सारी चीज़ों का एक साथ विकास होता है। शिक्षा के लेवल में एक उन्नति आती है, उसके अलावे जो स्वास्थ्य का स्तर है वो बेहतर होता है, अच्छे अस्पताल बनते हैं जिससे बीमार आप कम पड़ते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को मिलाकर एक विकास होता है। तो इसी को कह रहा है कि विकास जो है एक बहुआयामी संकल्पना, यानी हर तरीके से होता है, बहुत सारे विकास के आयाम होते हैं, विकास के बहुत सारे लेवल होते हैं, ठीक है। और अर्थव्यवस्था समाज तथा पर्यावरण में सकारात्मक एवं अनुत्क्रमीय परिवर्तन का द्योतक है। जो अर्थव्यवस्था है वो समाज तथा पर्यावरण में सकारात्मक और अनुत्क्रमीय परिवर्तन का द्योतक है। विकास की संकल्पना गतिक है और इस संकल्पना का प्रादुर्भाव बीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में हुआ है। तो विकास की संकल्पना गतिक है। गतिक कहने का मत, मतलब है कि विकास जो होते रहता है वो काफ़ी गति से, आप जब से जन्म लेते हैं और जब आप मृत्यु तक पहुंचते हैं उन सारे बीच में विकास लगातार और निरंतर होते रहता है। और इस संकल्पना का प्रादुर्भाव बीसवीं शताब्दी के बाद वाले सालों में हुआ है। द्वितीय विश्व युद्ध के उपरांत विकास की संकल्पना आर्थिक वृद्धि की पर्याय थी। मतलब बीसवीं शताब्दी के बाद जो है वो विकास का अर्थ सीधा सीधा लगा दिया गया कि आर्थिक वृद्धि अगर हो रही है भैया तो विकास जो है वो हो रहा है, यानी पैसा अगर आ रहा है तो विकास हो रहा है। जिसे सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन जो हम लोग पढ़ते हैं, प्रति व्यक्ति आय पर कैपिटा इनकम और प्रति व्यक्ति उपभोग पर कैपिटा कंजम्पशन में समय के साथ बढ़ोतरी के रूप में माना जाता है।
तो उस समय यही बस माना जाता था कि आर्थिक वृद्धि अगर हो रही है तो विकास हो रहा है, और आर्थिक वृद्धि के यही सारे आयाम हैं, सकल राष्ट्रीय उत्पाद, प्रति व्यक्ति आय और प्रति व्यक्ति उपभोग, ये सारे जो है ये कौन से आर्थिक वृद्धि के पर्याय है। तो इसमें समय के साथ बढ़ोतरी अगर हो रहा है तो विकास हो रहा है, ऐसा माना जाता था द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद वो जो काल था उस समय। परंतु अधिक आर्थिक वृद्धि वाले देशों में भी असमान वितरण के कारण गरीबी का स्तर बहुत तेजी से बढ़ा। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं था, क्योंकि ऐसे भी देश थे जहाँ पे आर्थिक वृद्धि तो काफ़ी हो रही थी, देश काफ़ी तेज गति से आर्थिक वृद्धि कर रहा था, लेकिन उन देशों में गरीबी भी बढ़ती जा रही थी, तो गरीबों के क्षेत्र में विकास नहीं हो रहा था। ठीक है, तब जाके ये समझ में आया कि नहीं भैया, सिर्फ आर्थिक वृद्धि ही जो है वो विकास का आधार जो है वो नहीं है। अतः 1970 के दशक में पुनर्वितरण के साथ वृद्धि तथा वृद्धि और समानता जैसे वाक्यांश विकास की परिभाषा में शामिल किए गए। तो इसको चेंज करके कुछ और जो आयाम है उसको विकास में जोड़े गए कि पुनर्वितरण के साथ वृद्धि और वृद्धि और समानता जैसे वाक्यांश को जोड़ा गया। अब इसके वितर-, इसके बारे में पढ़ेंगे कि पुनर्वितरण और समानता के प्रश्नों से निपटते हुए यह अनुभव हुआ कि विकास की संकल्पना को मात्र आर्थिक प्रक्षेत्र तक ही सीमित नहीं रखा जा सकता। मतलब कि सिर्फ आर्थिक विकास को ही विकास नहीं कहेंगे कि, आ, कहीं किसी क्षेत्र में अगर सिर्फ पैसा बहुत ज़्यादा आ रहा है, देश की अगर आर्थिक प्रगति हो रही है तो उस देश में विकास हो रहा है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। इसमें लोगों के कल्याण, रहने के स्तर, जन स्वास्थ्य, शिक्षा, समान अवसर और राजनीतिक तथा नागरिक अधिकारों से संबंधित मुद्दे भी सम्मिलित हैं। यानी कि जिस देश में लोगों के कल्याण, रहने के स्तर, जन स्वास्थ्य, शिक्षा, समान अवसर और राजनीतिक तथा नागरिक अधिकारों से संबंधित मुद्दे, इसमें अगर विकास हो रहा है, ये अगर बढ़िया हो रहे हैं समय के साथ, तो कहा जाएगा कि यहाँ पे विकास हो रहा है। 1980 के दशक तक विकास एक बहुआयामी संकल्पना के रूप में उभरा, जिसमें समाज के सभी लोगों के लिए बृहद स्तर पर सामाजिक एवं भौतिक कल्याण का समावेश किया गया। कब? 1980 के दशक तक विकास को एक बहुआयामी संकल्पना मान लिया गया, जिसमें समाज के सभी लोगों के लिए बृहद स्तर पर, बड़े स्तर पर सामाजिक और भौतिक कल्याण का समावेश किया गया। 1960 के दशक के अंत में पश्चिमी दुनिया में पर्यावरण संबंधी मुद्दों पर बढ़ती जागरूकता की सामान्य वृद्धि के कारण सतत पोषणीय धारणा का विकास हुआ। 1960 के दशक के अंत तक पश्चिमी दुनिया इस बात को ऑलरेडी कंसिडर कर रही थी, मान रही थी कि जो पर्यावरण में जो नुकसान है वो विकास के कारण हो रहा है। ठीक है, तो इसके लिए सतत पोषणीय धारणा का विकास हुआ, यानी कि विकास के साथ साथ पर्यावरण का ध्यान रखा जाए। इससे पर्यावरण पर औद्योगिक विकास के अनापेक्षित प्रभावों के विषय में लोगों की चिंता प्रकट होती थी। 1968 में प्रकाशित एहरलिच की पुस्तक द पॉपुलेशन बॉम्ब और 1972 में मिडोस और अन्य द्वारा लिखी गई पुस्तक द लिमिट टू ग्रोथ, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, कभी-कभी किताबों के बारे में पूछता है कि कौन से लेखक की रचना है, तो इसको आप लोग नोट कर लेंगे। इसके प्रकाशन के विषय पर लोगों और विशेषकर पर्यावरणविदों की चिंता और भी गहरी कर दी। तो पर्यावरण प्रदूषण को लेकर और पर्यावरण का एक जो असंतुलन है उसको लेकर दो किताबें लिखी गई। 1968 में एहरलिच ने लिखी कौन सी पुस्तक? द पॉपुलेशन बम। और 1972 में किसने लिखी? मीडोस ने लिखी कौन सी पुस्तक? The limit to growth. इस घटनाक्रम के परिप्रेक्ष्य में विकास के एक नए मॉडल जिसे सतत पोषणीय विकास कहा जाता है, इसकी क्या हुई? शुरुआत हुई। पर्यावरणीय पर्यावरणीय मुद्दों पर विश्व समुदाय की बढ़ती चिंता को ध्यान में रखकर संयुक्त राष्ट्र संघ ने विश्व पर्यावरण और विकास आयोग की स्थापना कर दी और इसके प्रमुख नॉर्वे की प्रधानमंत्री गरो हर्लेम ब्रटलैंड थी। तो संयुक्त राष्ट्र संघ ने पर्यावरण के मुद्दों पर विश्व की बढ़ती चिंता को ध्यान में रखते हुए एक विश्व पर्यावरण और विकास आयोग की स्थापना की, जिसकी प्रमुख नॉर्वे की प्रधानमंत्री जो थी वो गरो हर्लेम ब्रटलैंड थी। ये ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है। इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट आवर कॉमन फ्यूचर, ये काफ़ी पूछता है आवर कॉमन फ्यूचर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। कौन से आयोग ने? विश्व पर्यावरण और विकास आयोग की स्थापना की गई थी। इसकी प्रमुख कौन थी? गरो हर्लेम ब्रटलैंड थी। और इसने इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, जिस रिपोर्ट का क्या नाम था? आवर कॉमन फ्यूचर, और इसे ब्रटलैंड रिपोर्ट भी कहते हैं। 1987 में प्रस्तुत की। डब्ल्यू ई सी डी ने सतत पोषणीय विकास की सीधी, सरल और बृहत स्तर पर प्रयुक्त परिभाषा परिभाषा प्रस्तुत की। तो डब्ल्यू ई सी डी ने सतत पोषणीय विकास की परिभाषा दी। इस रिपोर्ट के अनुसार सतत पोषणीय विकास का अर्थ है एक ऐसा विकास, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक ऐसा विकास जिसमें भविष्य में आने वाली पीढ़ियों की आवश्यकता पूर्ति को प्रभावित किए बिना वर्तमान पीढ़ी द्वारा अपनी आवश्यकता की पूर्ति की जाए। यानी कि हम अपनी ज़रूरतों को पूर्ति तो करें, लेकिन हम ऐसा ना कर दे कि हमारे आने वाली पीढ़ियों के लिए कुछ बचे ही नहीं। तो हमारे आने वाली पीढ़ियों के विकास को ध्यान में रखते हुए, उनके विकास को प्रभावित न करते हुए अपना विकास करना सतत पोषणीय विकास कहा जाएगा। ठीक है, एक और केस अध्ययन है इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र। कमान क्षेत्र मैंने बताया था किसी भी नहर या नदियों के द्वारा सिंचित जो क्षेत्र होता है वो उसका कमान क्षेत्र कहा जाता है। तो इंदिरा गांधी नहर, जिसे पहले राजस्थान नहर के नाम से जाना जाता था, भारत के सबसे बड़े नहर तंत्रों में से एक है। 1948 में कंवर सेन द्वारा संकल्पित ये नहर, ये इंपॉर्टेंट है, कंवर सेन द्वारा संकल्पित यह नहर परियोजना 31 मार्च उन्नीस सौ अंठावन को प्रारंभ हुई। ये नहर पंजाब में हरिके बांध से निकलती है काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो भी अंडरलाइन कर रहे हैं। और राजस्थान के थार मरुस्थल में पाकिस्तान के सीमा के समानांतर 40 किलोमीटर की औसत दूरी पर बहती है। इस नहर तंत्र की कुल नियोजित लंबाई कितनी है? 9060 किलोमीटर है और यह 19.63 लाख हेक्टेयर कृषि योग्य कमान क्षेत्र में सिंचाई की सुविधा जो है वो प्रदान करेगी। कुल कमान क्षेत्र में से 70% क्षेत्र प्रवाह नहर तंत्रों और शेष क्षेत्र लिफ्ट तंत्र द्वारा किया जाएगा। प्रवाह नहर तंत्र और लिफ्ट तंत्र के बारे में भी थोड़ी देर में पढ़ेंगे। नहर का निर्माण कार्य दो चरणों में पूरा किया गया है। चरण एक में कमान क्षेत्र कहाँ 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 से कहाँ तक किया गया है? गंगानगर, हनुमानगढ़ और बीकानेर जिले, ये तीनों राजस्थान के जिले हैं। और इसके उत्तरी भाग में पहले चरण में इंदिरा गांधी नहर का निर्माण किया गया था गंगानगर, हनुमानगढ़ और बीकानेर जिलों में। इस चरण के कमान क्षेत्र का भूतल जो है वो थोड़ा उबड़ खाबड़ है और इसका कृषि योग्य कमान क्षेत्र जो है वो पाँच दशमलव पाँच तीन लाख हेक्टेयर है। चरण दो का कमान क्षेत्र कहाँ से कहाँ तक है? बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर, नागौर और चुरू जिलों में चौदह दशमलव एक शून्य लाख हेक्टेयर कृषि योग्य भूमि पर फैला हुआ है। इसमें स्थानांतरित बालू टिब्बों वाला मरुस्थल भी सम्मिलित है, जहाँ स्थानांतरित बालू टिब्बे पाए जाते हैं और ग्रीष्म ऋतु में तापमान जो है वो 50 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है, क्योंकि बालू जो है वो दिन में बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, जो टेम्परेचर है तो उस क्षेत्र का वो 50 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है। लिफ्ट नहर में ढाल के विपरीत प्रवाह के लिए जल को जो है बार बार मशीनों से ऊपर उठाया जाता है। तो प्रवाह नहर एक जो हो गया वो तो हो गया नॉर्मल प्रवाह होता है। लिफ्ट नहर में चूंकि ज़मीन जब ऊंची होगी तो उस पर पानी तो चढ़ेगा नहीं, तो पानी को ऊपर चढ़ाने के लिए बार बार मशीनों से पानी को जो ऊपर उठाया जाता है और ऐसी नहर को कहते हैं लिफ्ट नहर। इंदिरा गांधी नहर तंत्र में सभी लिफ्ट नहरें मुख्य नहर के बाएं किनारे से निकलती है। तो इंदिरा गांधी नहर एक सिंगल नहर नहीं है, इसका पूरा नहर तंत्र है, ठीक है। तो इसकी सभी जो लिफ्ट नहरें हैं वो मुख्य नहर के बाएं किनारे से निकलती हैं, जबकि मुख्य नहर के दाएं किनारे पर सभी नहरें प्रवाह प्रणाल है, यानी प्रवाह नहरें जहाँ पे नॉर्मल प्रवाह होता है, दाहिने किनारे से जो निकलती है इंदिरा गांधी नहर के दाहिने किनारे से, उसमें नॉर्मल प्रवाह होता है ऊंचे से नीचे की ओर, और जो बाएं किनारे से निकलती है लिफ्ट नहरें उसमें प्रवाह जो है वो उल्टा होता है, यानी नीचे से लिफ्ट करके, जैसा कि नाम से स्पष्ट है, लिफ्ट करके उठा के पानी को जो है वो नीचे से ऊपर की तरफ भेजा जाता है। चरण एक के कमान क्षेत्र में सिंचाई की शुरुआत 1960 के दशक में आरंभ हुई। तो इंदिरा गांधी नहर के चरण एक में जितना निर्माण किया गया था उस क्षेत्र में सिंचाई की शुरुआत जो है 1960 के दशक में आरंभ हुई, जबकि चरण दो कमान क्षेत्र में 1980 के दशक के मध्य में जो है वो सिंचाई आरंभ हुई। कमान दो क्षेत्र में 1980 के दशक के मध्य में सिंचाई जो है वो आरंभ हुई। नहर सिंचाई के प्रसार ने इस शुष्क क्षेत्र की पारिस्थितिकी, अर्थव्यवस्था और समाज को रूपांतरित कर दिया है। इससे इस क्षेत्र को पर्यावरणीय परिस्थितियों पर सकारात्मक और नकारात्मक दोनों प्रकार के प्रभाव पड़े हैं। तो इस क्षेत्र का जो पर्यावरणीय परिस्थिति पर है, इस पर सकारात्मक प्रभाव भी पड़ा है और नकारात्मक प्रभाव भी पड़ा है। अब दोनों देखेंगे। लंबी अवधि तक मृदा नमी उपलब्ध होने और कमान क्षेत्र विकास के तहत शुरू किए गए वनीकरण और चारागाह विकास कार्यक्रमों से यहाँ की भूमि जो है हरी भरी हो गई है, क्योंकि यहाँ पानी की उपलब्धता होगी और जहाँ पानी की उपलब्धता होगी, नमी रहेगी, वहाँ की भूमि कैसी होगी, हरी भरी भूमि होगी। लेकिन इससे वायु अपरदन और नहरी तंत्र में बालू निक्षेप की प्रक्रियाएं भी धीमी पड़ गई है, परंतु सघन सिंचाई और जल के अत्यधिक प्रयोग से जल भराव और मृदा लवणता की दोहरी पर्यावरणीय समस्या उत्पन्न हो गई है। तो पहले तो बोल रहा है कि बहुत अच्छा हो गया है, जो सूखा ज़मीन था वो अब हरी भरी हो गई है, लेकिन बहुत सघन सिंचाई, चूँकि एकदम नहर के पास है भाई, तो बहुत ज़्यादा सिंचाई, हमेशा सिंचाई वहाँ पे उपलब्ध है और जल के अत्यधिक प्रयोग किया जा रहा है, जिससे जल भराव हो गया है और मृदा की जो लवणता है उस पर दोहरी पर्यावरणीय समस्याएं जो है वो उत्पन्न हो गई है। नहरी सिंचाई के प्रसार से इस प्रदेश की कृषि अर्थव्यवस्था प्रत्यक्ष रूप में रूपांतरित हो गई है। इस क्षेत्र में सफलतापूर्वक फसलें उगाने के लिए मृदा नमी सबसे महत्वपूर्ण सीमाकारी कारक रहा है। तो इस क्षेत्र में फसल उगाने के लिए जो मृदा की नमी है वो सबसे महत्वपूर्ण कारक था, परंतु नहरों द्वारा सिंचित क्षेत्र के विस्तार से बोए गए क्षेत्र में विस्तार हुआ है और फसलों की सघनता में वृद्धि हुई है। यानी कि पानी सिर्फ अवेलेबल हो जाने से, पानी की उपलब्धता सुचारू हो जाने से, नहरों द्वारा सिंचित क्षेत्र के विस्तार से बोए गए क्षेत्र में विस्तार हुआ है, लेकिन टोटल जितने क्षेत्र पर कृषि की जा रही है उसमें विस्तार हुआ है और फसलों की सघनता में वृद्धि हुई है। यानी कि जो पहले फसलें, मान लीजिए कि पहले, या तो हम ऐसे भी देख सकते हैं कि पहले जो कम सघनता पर फसलें बोई जाती थी, या एक साल में जो पहले अगर एक फसल होती थी तो उसकी जगह अभी दो या तीन फसलें भी हो रही है। यहाँ की पारंपरिक फसलें जो थी पहले चना, बाजरा और ग्वार वगैरह थी, उसके स्थान पर गेहूँ, कपास, मूंगफली और चावल हो रहे हैं, क्योंकि पानी की उपलब्धता काफ़ी ज़्यादा हो गई है और गेहूँ, कपास, मूंगफली और चावल के लिए पानी तो ज़रूरी होता है भाई, चावल के लिए तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, आपको पता है। तो इंदिरा गांधी नहर के आ जाने से इन क्षेत्रों में जहाँ सिर्फ पहले चना, बाजरा और ग्वार जैसी चीज़ों की खेती होती थी, अब गेहूँ, कपास, मूंगफली वगैरह की, चावल वगैरह की खेती भी हो रही है। यह सघन सिंचाई का परिणाम है। निसंदेह सघन सिंचाई से आरंभ में कृषि और पशुधन उत्पादकता में अत्यधिक वृद्धि हुई है। जल भराव और मृदा लवणता की समस्याएं उत्पन्न तो हुई हैं और इस प्रकार लंबी अवधि के दौरान कृषि की सतत पोषणता पर ही प्रश्न उठ गए हैं। तो ये कह रहा है कि भाई कृषि से बहुत, मतलब पानी से कृषि में तो बहुत उत्पादकता में वृद्धि हुई है, लेकिन जल भराव और मृदा लवणता की समस्याएं उत्पन्न हो गई है। तो अब सतत पोषणीय विकास, सतत पोषणीय विकास का हमने उदाहरण देखा था कि भविष्य की, भविष्य के विकास को बिना प्रभावित किए हुए अपना विकास करना। लेकिन पानी में अगर, सॉरी, मिट्टी में अगर मृदा लवणता यानी मिट्टी अगर नमकीन हो जाएगी तो आने वाले समय में तो कृषि नहीं हो पाएगी। तो आने वाले समय में अगर कृषि नहीं हो पाएगी तो हम वही चीज़ है कि सतत पोषणीय विकास तो तब नहीं हो रहा है, क्योंकि आने वाली जो पीढ़ियाँ हैं वो तो खेती नहीं कर पाएंगी। तो इसीलिए इसकी सतत पोषणता पर सवाल उत्पन्न हो गए हैं, ठीक है।
अब है कि भाई सतत पोषणीय विकास को बढ़ावा देने के लिए कौन-कौन से उपाय किए जा सकते हैं, तो उसको देखेंगे। बहुत से विद्वानों ने इंदिरा गांधी नहर परियोजना की पारिस्थितिकीय पोषण, पोषणता पर प्रश्न उठाए हैं। पिछले चार दशक में जिस तरह से इस क्षेत्र में विकास हुआ है और जिससे तरह भौतिक पर्यावरण का निम्नीकरण हुआ है, इस विद्वानों के इस दृष्टिकोण को काफ़ी हद तक सही भी ठहराया गया है। एक अन्य मान्य तथ्य है कि इस कमान क्षेत्र में सतत पोषणीय विकास का लक्ष्य प्राप्त करने के लिए मुख्य रूप से पारिस्थितिकीय सतत पोषणता पर बल देना होगा। इसलिए इस कमान क्षेत्र में सतत पोषणीय विकास को बढ़ावा देने वाले प्रस्तावित सात उपायों में से पांच उपाय पारिस्थितिकीय संतुलन पुनर्स्थापन करने पर बल देते हैं। कह रहा है कि इस क्षेत्र में अगर सतत पोषणीय विकास पर ध्यान देना है तो इस क्षेत्र का जो पारिस्थितिकीय संतुलन है, यानी जो पर्यावरण का संतुलन है, उसको पुनर्स्थापित अगर कर दिया जाएगा तो अपने आप जो है सतत पोषणीय विकास जो है वो हो पाएगा। इसलिए सात जो तरीके बताए गए हैं उसमें पांच सिर्फ यही तरीके हैं कि भाई इस क्षेत्र में जो पारिस्थितिकीय संतुलन है, जो पर्यावरण का संतुलन है, उसको वापस से स्थापित कर दो। ठीक है, पहला हो गया। पहली और सबसे महत्वपूर्ण आवश्यकता है जल प्रबंधन नीति की कठोरता से कार्यान्वयन करना, यानी वाटर मैनेजमेंट जो है उसको बहुत बढ़िया से और कठोरता से इसके ऊपर काम किया जाना चाहिए। इस नहर परियोजना के चरण एक में कमान क्षेत्र में फसल रक्षण सिंचाई और चरण दो में फसल उगाने और चारागाह विकास के लिए विस्तारित सिंचाई का प्रावधान है। ठीक है, दूसरा तरीका कौन सा है? इस क्षेत्र में शस्य प्रतिरूप यानी क्रॉपिंग पैटर्न में सामान्यतः जल सघन फसलों को नहीं बोया जाना चाहिए। इसका पालन करते हुए क्रॉपिंग पैटर्न मतलब एक खास बोए गए क्षेत्र में कौन कौन सी फसलें बोई जा रही है, किसके बाद कौन सी फसलें बोई जा रही है, उसको कहेंगे इंग्लिश में क्रॉपिंग पैटर्न, हिंदी में कहेंगे शस्य प्रतिरूप। तो उसमें कह रहा है कि जल सघन फसलों को मत बोइए, ऐसा फसल मत बोइए जिसमें बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा पानी आएगा तो मिट्टी की लवणता बढ़ेगी। तो इसका पालन करते हुए किसानों को कहा गया है कि आप बागानी कृषि के अंतर्गत खट्टे फलों की खेती कीजिए। ठीक है, खट्टे फलों की खेती में ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती, तो ऐसे फलों की आप वहाँ पे खेती कीजिए। तीसरा तरीका कौन सा है भाई? तो कमान क्षेत्र विकास कार्यक्रम जैसे नालों को पक्का करना, भूमि विकास, समतलन और वारबंदी ओसरा पद्धति। ये कौन क्या होती है वारबंदी ओसरा पद्धति क्या होती है? तो निकास के कमान क्षेत्र में नहर के जल का समान वितरण, यानी जितनी भी ज़मीनें हैं उस पर नहा नहर का जल का वितरण जो है समान हो, कहीं ऐसा नहीं कि कोई, कोई इलाका पूरा का पूरा डूब जाए और कहीं पानी पहुंचे ही ना, तो इस तरीके की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। नाले जो है उसको पक्का कीजिए, भूमि का विकास कीजिए, बराबर कीजिए भूमि और वारबंदी कीजिए, ताकि वारबंदी ओसरा पद्धति जिसमें ये कहा जाता है कि निकास में निकास के कमान क्षेत्र में नहर के जल का जो वितरण है वो प्रभावी रूप से कार्यान्वित किया जाए, समान वितरण किया जाए, ताकि बहते जल की क्षति जो है वो मार्ग में कम हो पाए, यानी कि पानी बर्बाद ना हो पाए। ठीक है, चौथा है इस प्रकार जल आक्रांत एवं लवण से प्रभावित भूमि का पुनरुद्धार किया जाएगा। तो जल आक्रांत मतलब जहाँ डूबा हुआ रहता है जो क्षेत्र, और लवण से जो प्रभावित भूमि है, जो इस भूमि में काफ़ी ज़्यादा नमक हो गया है, उससे उसका पुनरुद्धार किया जाएगा इसी कार्यक्रम के तहत।
पांचवा है वनीकरण, वृक्षों का रक्षण, मेखला का निर्माण और चारागाह का विकास। पांचवा है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा इन क्षेत्रों में वन लगाए जाए। वन लगाए जाएंगे तो वन वर्षा को भी आकर्षित करेंगे और वर्षा को आकर्षित करेंगे तो हरियाली बढ़ेगी क्षेत्र में। तो वनीकरण और वृक्षों का रक्षण, मेखला का निर्माण और चारागाह का विकास किया जाए, पशु पक्षियों के लिए भी होगा और हरियाली भी रहेगी। इस क्षेत्र विशेषकर चरण दो के भंगुर पर्यावरण में पारितंत्र विकास यानी इको डेवलपमेंट के लिए अति आवश्यक। पारितंत्र विकास मतलब वही जंगलों का विकास। पारितंत्र पूरा सिस्टम से मिलकर बनता है, इसमें जीव जंतु भी होते हैं, पेड़ पौधे भी होते हैं, उनको सबको मिलाकर जो एक सिस्टम बनता है वो होता है इकोसिस्टम। और वही इको डेवलपमेंट के लिए कहा जा रहा है कि अति आवश्यक है कि पारितंत्र विकास किया जाए। छठा है, इस प्रदेश में सामाजिक सतत पोषणता का लक्ष्य तभी हासिल किया जा सकता है यदि निर्धन आर्थिक स्थिति वाले भू आवंटियों को कृषि के लिए पर्याप्त मात्रा में वित्तीय और संस्थागत सहायता उपलब्ध करवाई जाए। कहा जा रहा है कि इस क्षेत्र में जो है सामाजिक सतत पोषणता तो भाई तभी हासिल की जा सकती है जब गरीब आर्थिक स्थिति वाले जो किसान हैं उनको पर्याप्त मात्रा में वित्तीय यानी कि पैसे से लेकर और संस्थागत यानी कि संस्थाओं द्वारा सहायता उत्पन्न की जाए ताकि वो अपने जीवन का निर्वाह कर सके। मात्र कृषि और छठा सातवां है, मात्र कृषि और पशुपालन के विकास से इस क्षेत्र में आर्थिक सतत पोषणीय विकास की अवधारणा को साकार नहीं किया जा सकता। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ कृषि और पशुपालन का ही विकास कर देंगे तो इस क्षेत्र में सतत पोषणीय विकास हो जाएगा। उसके लिए और क्या-क्या चाहिए? कृषि और इससे संबंधित कार्यकलापों को अर्थव्यवस्था के अन्य सेक्टरों के साथ विकसित करना पड़ेगा। यानी कि कृषि और पशुपालन तो करना ही है, लेकिन अर्थव्यवस्था के जो अन्य सेक्टर है, द्वितीयक सेक्टर है, तृतीयक सेक्टर है, उसके साथ जो है विकसित करना पड़ेगा। इनसे इस क्षेत्र के आर्थिक विविधीकरण होगा, यानी कि जो पैसा है वो बहुत सारे क्षेत्रों से आएगा। इसको कहा जाता है आर्थिक विविधीकरण। एक ऐसा नहीं कि सिर्फ कृषि से पैसा आ रहा है, सिर्फ पशुपालन से ही पैसा आ रहा है। तो इस क्षेत्र में आर्थिक विविधीकरण होगा तो मूल आबादी गाँव, कृषि सेवा केंद्र, सुविधा गांव और विपणन केंद्रों, मंडी, कस्बों के बीच प्रक्रियात्मक संबंध जो है वो स्थापित होगा। लोग एक ही चीज़ पर निर्भर नहीं रहेंगे, अलग-अलग क्षेत्रों से पैसा जो है वो आएगा और आर्थिक विकास लोगों का होगा। ठीक है, तो बस छोटा सा चैप्टर था ये, और आपको पता ही है अभी चैप्टर ख़त्म हो गया तो क्या-क्या करना है। एक बार इंदिरा गांधी नहर वगैरह की फ़ोटोज़ है, ये आपके बुक में भी होंगी, आप देख लेना। और सिंपल सा चैप्टर है, ये मैप आप ध्यान में रखना, एक बार इसको देख लेना। लिफ्ट नहरों के बारे में यहाँ पे दिया होगा, नीचे बहाव और नीचे उत्थापक, ये चरण एक और चरण दो की नहरों के बारे में दिया गया है। और आसान सा चैप्टर था, छोटा सा चैप्टर था, और इसमें जो भी मार्क कराया गया है उसको आप लोग नोट डाउन कर लेंगे। ठीक है, तो आज की क्लास में इतना ही रखते हैं, फिर मिलेंगे अगले क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद।